दोस्तो आज मैं ब्लोगिंग नहीं कर रहा हूं आज मुझे दुख है इसलिए मैं एक वीडियो बना रहा हूं वो भी आरिप भाई के वज़े से आज देखिए आरिप भाई ने क्या भलाई का काम किया एक सारक्स पक्षी को बचाया उसकी सेवा की उससे दोस्ती हो गया उसस साथ बैड़ते थे एक साथ रहते थे वो कितनी मुहबबत थी उन लोगों पर जहां जाते थे वहां जाता था पीछे से साथ में रहता था आज देखिए मेडिया वालों ने उनका इंटर्विव ले लिया इतना हाइलाइट हो गया अखलेश यादव पहुंचके वहां पर उनसे मिलने के लिए और आज देखिए राजनीती में क्या किया एक दोस्ती को तोड़ दिया है आप भी बताओ यार कहां तक सही है यह अच्छा लग रहा है एक मुहबबत करने वाला इंसान है जानव उसको कैद करकर तो नहीं रखा था न उस सारा इस पस्ची को आरिफ न सही है दोस्तों आप लोग देखो इस वीडियो को और आप ही डिसीजन करो कि क्या यह सही है एक मुहबबत को एक पक्षी से मुहबबत एक इनसान क्योंगे और उसको इस तरह से लेके जाना क्या कहां तक सही है आप इस वीडियो को देखें कितना दर्द है आरिफ की बातों में आवाज नहीं निकलना है साइसे क्या यार यह मैं राजनीती नहीं करने बैठाओं लेकिन एक मुहबबत को यार उससे दो पैसे और में कर रहे थे पैसा तो छोड़ो एक दोस्ती थी एक साथ खाते थे एक साथ रहते थे क्या क्या जरूरत पड़ गई थी आज जिस तरह क काम आरिफ ने किया उस पक्छी सांथ में दिल पे हाथ रखे कि कहिए जिस तरह से वंभीभाग में उनके सांथ में किया है कि आपको दिल करेगा किसी की मदद करने का किसी जानवर के मदद करने का तो ज्यादा कुछ कहने की जरूरत नहीं है मुझे आप खुद ही वीडियो देखिए और डिसीजन कीजिए सरकार की तरफ से आदेश आ गया कि जो मेरा सारस बच्ची है मेरे साथ नहीं रह सकता इसको लेकर जा रहे हैं उचा हार समस्पूर बिहार उसके पीछे पीछे हम जा रहे हैं देखने उसको